Hello everyone, welcome to Gyanale आईए आज हम बात करते हैं induction के बारे में कि भाई ये जो induction का course है इसमें exactly क्या कराया जा रहा है और जैसा कि मैंने आपको पहले भी पताया था अपने वीडियो में कि induction वहाँ होता है जहाँ पे कि आपको subject related training नहीं बार देन आपको training दी जाती है कि आप अपने आस पास के ambience में adjust कैसे करो आप अपने आस पास के ambience में जो लोग है आप उनके साथ adjust कैसे करो तो आए इस वीडियो में ग्यानाले के माध्यम से आज हम जानते हैं कि जो induction का course होगा उसका full day routine क्या follow किया जाता है EMRS में और साथ ही साथ में एक आदा questions जो हमसे बहुत बार पूचे जा रहे है उसका भी अंसर करूंगी about residential allowance कि माधम जी क्या हमें residential allowance मिलेगा जैसा EMRS भी residential school है और NBS नवोदे विद्धाले residential school है पर वहाँ पे जो आपका salary है basic pay है उसके 10% को जो की है 10% पे calculate किया जाता है और भाँ पे पे किया जाता है residential allowance क्या हमें वो दिया जाएगा यहाँ पे EMRS में भी तो आए इन सारी चीजों पे in detail at length चर्चा करते हैं आए वीडियो शुरू करते हैं देखिए सबसे पहले तो मैं आपको यह बताना चाहूंगी कि induction में subject related पढ़ाई कहीं नहीं होती मैंने यह अपने पिछले वीडियो में भी explain किया है मैं फिर से आपको भी explain करी हूँ कि induction वो होता है जहाँ पे आपको यह सिखाया जाएगा या induction के course में आपको यह बताया जाएगा कि आप कैसे जो की है बच्चों के classes को conduct करोगे कैसे जो की है आपको classroom में behave करना है कैसे जो की है आपको अपने आस पास के जो लोग ambience में है surrounding में है उनके साथ आपको adjust करके रहना है तो वो subject related पढ़ाई नहीं है वो है आपका एक basic awareness एक way of living है जो आपको induction के थूँ बहुत जादा helpful होगा अपने surrounding में ना सिर्फ अपने surrounding में बद देन अपने classes को लेने में जो बच्चों को आप पढ़ाओगे उन बच्चों के साथ adjust करने में इन सब में जो की है बहुत helpful होगा वो अब हम देखते हैं कि induction जो course होगा उसमें क्या routine फॉलो होता है तो सबसे पहले मैं बता दू कि ये जो दिन चरिया ये लोग शुरू करते हैं ये छे से साथ बज़े के बीच में योगा physical exercise से शुरू करते हैं साथ से साथ पंदरा का tea break होता है और 8 से 45, 45 minute का ये लोग जो की है breakfast के लिए time देते हैं इसके बाद 9 से 9 ये लोग morning assembly कराते हैं यहाँ पे भी और इसके साथ साथ जो की है 9 से 11 यानि 1.5 घंटे का एक session होगा आपका वही जो मैंने आपको बताया session में ये क्या पढ़ाते है session में ये बताते हैं कि आपको कैसे adjust करना है क्या आपका way of living होना चाहिए क्योंकि ये बारिस अपने में एक दुनिया है तो उसमें आपको कैसे रहना है कैसे जो की है एक positive aura एक positive attitude develop करना है आपको ना सिर्फ अपने लिए बदन आपके आसपास के लोगों के लिए भी तो ये सब सब जो की है आपको sessions में सिखाया जाएगा इसके साथ साथ 11 से 11 पंद्रा फिर से tea break होगा इसके साथ आपका दूसरा session होगा 11 पंद्रा से 12 बज़े तब के लिए ये लोग break करते हैं lunch के लिए दो पहर के खाने के लिए इसके बार 2 से 3 साथे 3 in fact इनका तीसरा session चलता है वही जैसे मैंने आपको बता है देर घंटे का तीसरा session है देर घंटे का sessions है evening tea के लिए ये लोग break करते हैं साथे 3 से 3.45 पंद्रा मिनिट पंद्रा पंद्रा मिनिट का जोकी है एक recess आप मानलो एक short जो होता है न एक break या फिर आप कह सकते हो एक short refreshment आप मानलो जोकी ये देते हैं इसके साथ साथ जो चौथा session होता है वो आपका पॉने चार से यारे 3.45 से दवा पांच तक होगा तो आपके चार sessions होंगे per day और फिर 8 से 8.45 के बीच में dinner के लिए time गिया जाता है तो आपके चार sessions होंगे इस induction course के दौरान और आपको जोकी है एक way of living, एक way of adjustment अपने ambience को positive बनाने की कोशिश ये सब सब को जोकी है सिखाया जाएगा जो की बहुत helpful होगा आपके लिए भी और साथ-साथ उन बच्चों के लिए भी जो आपसे वहाँ पढ़ेंगे इसके साथ-साथ मैं जो मैंने बताया था वीडियो के की एक question है जो हमसे बार-बार पूछा जा रहा है की ma'am क्या हमें residential allowance मिलेगा क्योंकि वो N.V.S में मिलता है और वो भी residential school है देखिए N.V.S. नबोदे विद्याले वो residential school है और ये भी बात सचाई है की वहाँ पे आपको basic pay पे 10% जो की है residential allowance देते हैं पर यहाँ पे E.M.A.R.S में अभी तक ऐसा कोई भी point highlight नहीं किया है residential allowance के लिए हाँ आप लोगों के लिए quarter जरूर अलौर्ट किया रहे है आप लोगों को quarter जरूर दिया जाएगा लेकिन ये कहीं भी highlight नहीं किया गया है कि आप लोगों को भी जो कि ये residential allowance दिया जाएगा in fact एक RTI भी फाइल हुई थी residential allowance के context में लेकिन उसके लिए भी जो जवाब उन्होंने दिया है उस RTI पे वो है कि information not available मतलब अभी तक इसके बारे में कोई भी आपको किसी भी एक true information के साथ या फिर एकदम पूरी पूरी जानकारी के साथ कोई भी इसकी quarters alert होने हैं EMRS में वो जरूर से मिल जाएंगे और quarter की बारे में मैंने अपने वीडियो में बता रखा है अगर आपको कुछ भी उससे related doubt है तो आप ग्यानाले पे जाके हमारा वीडियो चेक कर सकते है for further such updates please stay tuned to ग्यानाले and do like, share and subscribe our channel. Thank you